हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं लोग उक्त बेमारियों की चपेट में आ रहे हैं इन बेमारियों के बचाव के लिए जागरुकता और समय पर बिमारी की लक्षनों की पहचान करना जरूरी है स्वास्त विभाग द्वारा स्वास्त स्कीमों को जन जन तक पहुचाने तथा कच्छी बस्ती में नीश शूलक चिकित्सा शिविर का आयोजन किया गया ताकि व्यर्थ में उनको चिकित्सा सुविता के लिए दूर तक भटकना ना पड़ी शिविर प्रवारी एवं लेखाकार दिपेश कुमार ने कहा कि हमारा लक्ष है आने वाले समय में हर नागरिक को सरकार द्वारा बढ़िया चिकित्सा सुविताएं हर कोने तक मुआया करवाना है ताकि मरीजों को अपने इलाज है तो दूर तक जाना ना पड़े स्वास्त वर शिक्षा का स्थर उपर उठाने के लिए सरकार प्रयास्रत है मेडिका कैम में डॉक्टर तारचत पालिवाल द्वारा 149 मरीजों की जाच कर स्वास्त रहने के बारे में बताया लैब टेक्नीशिन प्रेम प्रकाश द्वारा 30 से 85 वर्ष की बीच आयू वाले 44 मरीजों का बीपी वर शुगर की जाच की डेंटर हाइजिनिस्ट गुलशन कुमार द्वारा दातों की सुरक्षा के बारे में जानकारी दी जी एन एम प्रियंका गोदारा द्वारा OPD संबंदित कार्य देखा गया एन एम चूकी देवी और नेहा भाटी द्वारा गर्बवती महिलाओं वा बच्चों का टीका करन किया जी एन एम रेखा चूदरी द्वारा मरीजों को प्रति दिन मास लगा कर घर से बहार निकलने की सला दी इस अफसर पर डॉक्टर ताराचन पालिवाल, हेल्प मैनेजर अशोग भारगव, लेखाकार दिपेश कुमार, जी एन एम प्रियंका गोदारा, रेखा चौदरी, लेब टेक्नीशिन प्रेम प्रकाश, दीपक पवार, आशा संतोश कवर, ललीता कवर, गायतरी वैशनव, तारा, कारिकरता निर्मला, ललीता वैशनव, प्रेम कवर समेत कई जने मौजूत रहे, जागरुप टीवी के लिए पाली से दिनेश शोहान की रिपोर्ट